हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? उम्मीद है सब अच्छे से होंगे। आप सबको भगवान बहुत खुश रखे। एलजी और पैनासोनिक एसी के बाद अब आ चुका है हमारे पास डाइकिन का 5 स्टार इन्वर्टर एसी, जिसकी इस वीडियो में हम करेंगे अनबॉक्सिंग और आपको बताऊंगा इसके सारे फीचर्स के बारे में। इंडोर के बॉक्स में हमें मिलती हैं ये सारी चीजें, जिसमें सबसे पहले हम देखते हैं मेन यूनिट को। ये है डाइकिन का 1.5 Ton 5 star rating AC का इंडोर यूनिट, जिसकी लुक आप देख सकते हो बहुत ही कमाल की है। कलर की अगर बात करें तो यहाँ पर व्हाइट कलर में आपको मिलता है इंडोर यूनिट और ये मैट फिनिश में है, ये ग्लॉसी फिनिश में नहीं आता है। उसके बाद यहाँ पर बात करें इंडोर यूनिट के टॉप साइड पे आपको एक सिल्वर कलर का स्ट्रिप मिलता है, जिसके एक तरफ डाइकिन की ब्रांडिंग मिलेगी आपको और दूसरी तरफ मिलेगा इन्वर्टर का बैजिंग, क्योंकि ये एक इन्वर्टर एसी है। और यहाँ पर आप देख सकते हो 5 स्टार रेटिंग का स्टिकर आपको मिल जाएगा इंडोर यूनिट के राइट साइड पे लगा हुआ। बॉक्स के ऊपर कहीं नहीं स्टिकर लगा हुआ था, इंडोर के ऊपर हमें मिला है ये स्टिकर। और यहाँ पर इसकी आईशीर वैल्यू मेंशन की गई है। 5 स्टार रेटिंग का ये एसी है, 5.20 आईशीर के साथ आता है। और आईशीर का यहाँ पर वैलिडिटी चेक कीजिए आप, 31 दिसंबर 2024, यानी कि बिल्कुल latest Model है ये डाइकिन की तरफ से। और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका मॉडल नंबर मेंशन है और ये कूलिंग कैपेसिटी मेंशन है 5280 वाट। इट मीन्स कि डाइकिन का ये AC true 1.5 ton capacity के साथ आपको मिलता है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको मिलता है ट्रिपल डिस्प्ले का फीचर, जहां पर डाइकिन वाले टेम्परेचर भी दिखाते हैं और यहां पर आपको दिखेगा परसेंटेज का साइन, जिसमें ये रियल टाइम में एसी कितनी बिजली कंज्यूम कर रहा है वो भी दिखाता है। यहाँ पर ऑन ऑफ का एक बटन है। उसके बाद आप देखिए दोस्तों इंडोर में यहाँ पर दो फ्लैप दिए गए हैं और ये दो फ्लैप के अंदर से जब हवा आती है तो थ्री डी इफेक्ट आपको मिलेगा हवा में और क्वांडा इफेक्ट भी यहाँ पर मिलेगा, यानी कि Coanda and three D air flow यहाँ पर आपको मिलने वाला है। उसके बाद दोस्तों बाकी सामान की अगर यहाँ पर बात करें तो ये भी हमने सारा यहाँ पर रखा हुआ है।
ये है एक लीफलेट जो ई वेस्ट गाइडलाइंस बताता है, डूज एंड डोंट्स इसके ऊपर मेंशन है। यहाँ पर इस एसी का वारंटी कार्ड मिलता है हमें। उसके बाद इंडोर यूनिट को हैंग करने के लिए कुछ स्क्रू मिल जाते हैं, रिमोट कंट्रोल मिलता है, लेकिन रिमोट कंट्रोल को चलाने के लिए बैटरीज नहीं मिलते हैं। और 5 स्टार रेटिंग का ये एसी है, रिमोट को हैंग करने के लिए कोई होल्डर नहीं दिया गया है। उसके बाद ये दो फिल्टर्स आपको मिलते हैं, क्योंकि डाइकिन का ये जो मॉडल है पीएम 2.5 फिल्टर के साथ आता है, तो ये आपको बॉक्स के अंदर ही मिल जाते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि यहाँ पर कहीं यूज़र मैनुअल तो है ही नहीं। मैं भी यही सोच रहा था कि डाइकिन वालों ने यूज़र मैनुअल ही नहीं दिया है, बट दोस्तों ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। डाइकिन वाले क्या कर रहे हैं, पेपर बचा रहे हैं मेरे ख्याल, तो आपको वो डाउनलोड करना पड़ता है। यहाँ पर एक स्टिकर लगाया है इंडोर यूनिट के, जिसपे इसका मॉडल नंबर वगैरह भी सब कुछ लिखा है। और यहाँ पर ये देखिए क्यूआर कोड आपको दिया है, जिसको स्कैन जब आप करेंगे तो आप इनका operation and installation manual download कर सकते हो। तो यहाँ पर दोस्तों ये सारी चीजें हमें मिलती हैं इंडोर यूनिट के बॉक्स में। अब हम देखते हैं आउटडोर यूनिट को। आउटडोर के बॉक्स में हमें मिलता है आउटडोर यूनिट, और ये काफ़ी स्टडी क्वालिटी है इसकी और बहुत ही बड़ा इसका साइज मैं यहाँ पर फील कर पा रहा हूँ। उसके बाद हमें मिलते हैं ये कनेक्टिंग पाइप्स जो कि कॉपर के हैं। इसमें एक छोटा पाइप मिलता है पतले वाला और एक मिलता है मोटे वाला पाइप, और एक मिलती है कनेक्टिंग वायर जो कि 4 कोर की है। यहाँ पर आपको एक चीज बताना चाहूंगा कि डाइकिन के इस एसी में पावर कॉर्ड नहीं मिलती है। ये सिर्फ कनेक्टिंग वाली केबल है जो आउटडोर को इंडोर से जोड़ती है, लेकिन इसको पावर देने के लिए जो तार है वो अलग से लगानी पड़ती है। इंस्टॉलेशन वाले उसका अलग से चार्ज ले सकते हैं, या फिर आपके पास कोई केबल हो तो वो आप उनको दे सकते हैं। तो यहाँ पर आउटडोर यूनिट की बात करें तो बहुत ही बेहतरीन क्वालिटी का ये आउटडोर मुझे लगता हुआ आप देख सकते हैं। फ्रंट साइड में ये सर्कुलर शेप में यहाँ पर ग्रिल मिलती है जिसकी क्वालिटी बहुत अच्छी है। यहाँ पर मिलता है डाइकिन का ब्रांडिंग लोगो लगा हुआ है, बट यहाँ पर मैं देख पा रहा हूं कि आउटडोर के ऊपर कहीं भी 5 स्टार रेटिंग का कोई स्टिकर नहीं मिलता है। चलिए कोई बात नहीं, यहाँ पर इसका एक टेक्निकल स्टिकर लगा हुआ है, इसके ऊपर इसकी सारी डिटेल्स मेंशन की गई हैं कि ये क्या मॉडल नंबर है, इसका कितनी कूलिंग कैपेसिटी है, सारी चीजें सब कुछ यहाँ पर मेंशन किया गया है। इस आउटडोर यूनिट में जो फिन्स यूज किए गए हैं उनके ऊपर कोटिंग की गई है, आप देख सकते हैं ब्लू कलर की यहाँ पर फिन्स आपको मिलेंगी और पीछे की तरफ फिन्स के लिए प्रोटेक्शन भी दिया गया है।
इंडोर और आउटडोर यूनिट के बाद अब बात करते हैं कुछ स्पेशल फीचर्स की जो डाइकिन के इस एसी में हमें मिलते हैं। डाइकिन के इस एसी में हमें ड्यू क्लीन टेक्नोलॉजी का एक फीचर मिल जाता है, जिसमें इसका जो इंडोर का कॉइल है वो ऑटोमेटिकली वेट क्लीन होता है, यानी कि रिमोट के ऊपर एक डेडिकेटेड बटन दिया गया है, उस बटन को जब हम प्रेस करते हैं तो अपने आप क्लीनिंग प्रोसेस शुरू हो जाता है, जिससे कॉइल हमेशा नई जैसी बनी रहती है। उसके बाद दोस्तों यहां पर आपको ये जो आउटडोर है, जैसे मैंने आपको पहले बताया कि साइज में थोड़ा सा ये बड़ा है कंपैरेटिवली, तो यहां पर दोस्तों ये हाई एम्बिएंट के लिए डिजाइन की गई है मशीन। अगर आपके यहां पर बहुत ज्यादा गर्मी पड़ती है तो डाइकिन का ये मॉडल आप कंसीडर जरूर कर सकते हैं, क्योंकि 54 डिग्री सेल्सियस एम्बिएंट टेम्परेचर पर वर्किंग है इस मॉडल की। उसके बाद दोस्तों आर थर्टी टू गैस आपको यहां पर मिल जाता है। डाइकिन के इन्वर्टर एसीज में आपको स्टेबलाइजर इनसाइड का फीचर भी मिल जाता है, जिसका वोल्टेज रेंज रहता है 130 वोल्ट से लेकर 285 वोल्ट तक। उसके बाद यहां पर दोस्तों कंप्रेसर की बात करें तो डाइकिन का पेटेंटेड नियो स्विंग कंप्रेसर आपको मिलता है इस मॉडल के अंदर। तो अगर आप एक पावरफुल एसी खरीदना चाहते हैं तो डाइकिन का ये मॉडल जरूर कंसीडर कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर आपको इस एसी का इनसाइड व्यू देखना है तो चैनल के साथ जुड़े रहिए, इसको पूरा खोलकर इनसाइड व्यू भी दिखाएंगे हम, और उसके बाद इसकी टेस्टिंग वीडियोस भी आपको चैनल के ऊपर मिलती रहेंगी, तो चैनल के साथ जुड़े रहिए। और बात करें इसकी वारंटी की, तो यहां पर दोस्तों डाइकिन की तरफ से 10 साल की वारंटी दी जाती है कंप्रेसर के ऊपर और 5 साल की वारंटी दी जाती है पीसीबी के ऊपर। तो यहां पर आपको पीसीबी वारंटी मिल रही है, तो कोई टेंशन की बात नहीं है, आप आंख बंद करके डाइकिन का ये एसी खरीद सकते हैं फॉर बेटर परफॉर्मेंस। डाइकिन का ये एसी आपको कैसा लगा मुझे कमेंट्स में जरूर बताइएगा, और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर करते जाइएगा। दोस्तों चैनल के साथ आप जरूर जुड़े रहिएगा, क्योंकि चैनल के ऊपर आपको इस एसी के रियल रिव्यू वीडियोस बहुत जल्द ही मिलने वाले हैं। तो इस वीडियो में बस इतना ही। आप सबका इतना प्यार मिलता है उसके लिए बहुत बहुत thank you. आप सबको भगवान बहुत खुश रखे। गॉड ब्लेस you दोस्तों।